हाय एवरीवन, नमस्ते, welcome to INDIE ETHNIC. आज मैं आपको एक ANGRAKHA STYLE की high low स्टाइल की बहुत ही प्यारी सी ड्रेस बताने वाली हूँ, जो बनने में बहुत आसान है पर इसका लुक बिल्कुल डिफरेंट है। प्लीज़ आप अगर ऐसी ड्रेस ट्राई करेंगे तो ट्रस्ट में आपको बहुत अच्छा लगेगा। इसके लिए मैंने ये लेसेस लिया है, ये टेसल वाली लेस है, आप कोई भी अपने पसंद की लेस ले सकते हैं। और ये थ्री मीटर कॉटन का फैब्रिक है जिस पे ये प्रिंट बने हुए हैं। तीन साढ़े तीन मीटर में बहुत अच्छी ये ड्रेस बनने वाली है। और इसका ये मेज़रमेंट है, मेरे अकॉर्डिंग, आप अपने अकॉर्डिंग करिएगा। सबसे पहले जो भी कपड़ा है उसमें से हम अपने बॉडी पार्ट के लेंथ के अकॉर्डिंग दो पल्ले काट लेंगे फ्रंट और बैक के लिए। तो लगभग सत्रह इंच लंबाई में मैंने ये कपड़ा कट कर लिया है। वैसे सोलह इंच चाहिए मुझे, जो एक्स्ट्रा होगा वो हम ट्रिम कर लेंगे बाद में। तो सबसे पहले मैं शोल्डर मार्क करूँगी। ये डबल एक्सेल साइज़ में है तो मैं एट इंच पे मार्क कर रही हूँ, क्योंकि गला पीछे से लगभग बंद है, ज़्यादा बड़ा नहीं है। और जो आर्म होल है वो भी मैं आठ इंच पे मार्क करूँगी, पर आप साढ़े सात पे मार्क करिएगा, वो परफेक्ट रहेगा। आप आठ भी कर सकते हैं। तो यहाँ हम पॉइंट करके इनको जोड़ देंगे और एक बॉक्स बना लेंगे। उसके बाद हम अपने चेस्ट की मार्किंग करेंगे, जो कि मैं एलेवन इंच पे कर रही हूँ। और जो हमारा वेस्ट है वो एकदम नीचे वाले पॉइंट पे करेंगे, जो कि मैं टेन इंच कर रही हूँ। ये सारे मेजरमेंट एक्स्ट्रा मार्जिन जोड़ने के बाद हैं। उसके बाद एक्स्ट्रा मार्जिन भी हम ऐड कर लेंगे। अब हम आर्म होल कैसे बनाएंगे, तो जो बैक वाला है वो सिंपली हम फिटिंग वाले मार्क को ऐसे गोलाई देते हुए जोड़ देंगे। बहुत ही सिंपल है, आप टेक्निकली जाना चाहें तो वैसे भी कर सकते हैं, पर ऐसे आप कर लीजिए। उसके बाद फ्रंट का करने के लिए हाफ पे हम मार्क करेंगे और बाहर आधा इंच बाहर की तरफ, और इसको हम सिंपली ऐसे फिटिंग वाले मार्क से मिला देंगे। और फ्रंट और बैक दोनों देखिए आसानी से हमारा कर्व बन गया आर्म होल का। उसके बाद हाफ इंच हम मार्क करेंगे शोल्डर स्लोप के लिए, और लगभग साढ़े तीन इंच का गला चौड़ाई में मैं कर रही हूँ। वैसे ढाई से तीन मैक्स होता है, पर अगर आप डबल एक्सेल साइज़ में तो आप बढ़ा के भी कर सकते हैं, क्योंकि हमने शोल्डर भी ज़्यादा लिया है। तो इस तरीके से हमारा लगभग मार्किंग हो चुका है। नीचे जो अनइवन है उसको हम बराबर कर लेंगे और इसको कट कर लेंगे। तो ये जो हमारा चोली या आप बॉडीज बोलते हैं, ये वाला पार्ट कट हो चुका है। हमें इसमें हिप के मार्किंग की ज़रूरत नहीं होती है, तो इसको हम पहले कट कर लेंगे।
और दोनों पल्लों को अलग करने, कर लेंगे और करने के बाद जो हमारा फिटिंग का मार्क है उसको हम दूसरी तरफ ट्रेस कर लेंगे। उसके बाद जो फ्रंट पल्ले पे जो हमारा फ्रंट का कर्व होता है उसको हम कट कर लेंगे। उसके बाद हम फ्रंट का गला कट करेंगे। तो मैं लगभग साढ़े सात इंच में मार्क कर रही हूँ, हाफ इंच सुइंग में जाएगा तो सात इंच बन के आएगा। आप अपने पसंद के अनुसार साढ़े छः, छः, सात इंच का गला मार्क कर सकते हैं। ये मैं वी बना रही हूँ फ्रंट में। वी अगर आप थोड़े से हेल्दी साइड में हो तो वी आपको परफेक्टली सूट करेगा। आप अपने पसंद से कोई भी गला कर सकते हैं। और ये बैक का है, बैक का मैं ऐसे मार्क करके लगभग चार इंच पे नीचे डीप मार्क करके गोलाई दे दूँगी। सिंपल, पीछे से ज़्यादा कोई गला नहीं बनाना हमें। तो आप ये देख सकते हैं हमारा बैक वाला गला भी तैयार हो चुका है। अब हम अपने स्लिप्स की कटिंग के लिए भी फैब्रिक निकाल लेंगे, दो पल्ले दोनों स्लिप्स के लिए, और इस तरीके से फोल्ड करके बिछा लेंगे। चौड़ाई थोड़ी सी कम है जो कि मैं बाद में इसमें कपड़ा जोड़ लूँगी जितना कम होगा। और ये पैटर्न है, इसको हम रख के ट्रेस कर लेंगे। ये बैक है, मैंने बैक और फ्रंट दोनों के लिए अलग से पैटर्न बना के रखा हुआ है। तो सबसे पहले हम बैक वाला रखेंगे पैटर्न और इस तरीके से ट्रेस करके कट कर लेंगे। जो कम है बाद में कपड़ा जो हम हाई लो वाला हेम कट करेंगे उसमें एक्स्ट्रा बचेगा, उससे हम जोड़ लेंगे। तीन मीटर कपड़ा है तो थोड़ा सा मुझे दिक्कत हो रहा है, अगर आप पतले हो तो तीन मीटर में तो बहुत आसानी से बन जाएगा। तो इस तरीके से हम अपना स्लिप्स खोल लेंगे और सेंटर में ये देखिए फ्रंट का अलग से कर्व के लिए मैंने पैटर्न बना के रखा है, उसको इस तरीके से हम प्लेस करेंगे और अपना कर्व बना लेंगे। तो आप देख सकते हैं हमारे स्लिप्स की कटिंग हो चुकी है। अब जो बचा हुआ कपड़ा है, पहले बॉडीज़ का पार्ट निकाल लीजिए, स्लिप्स निकाल लीजिए, उसके बाद जो भी कपड़ा बचा है उससे हम नीचे वाला घेरा जो स्कर्ट पार्ट है वो बनाएंगे। तो लेंथ मेरा थर्टी एट चाहिए था, थर्टी एट उतना है। तो आप ड्रेस बनाने से पहले आप नाप लीजिएगा कि बॉडी से स्लिप्स निकालने के बाद आपको कितना कपड़ा बचेगा। तो जो कपड़ा बचा है इसको हम बीचों बीच से कट करके दो पार्ट में डिवाइड कर लेंगे। फ्रंट और बैक पल्ला चाहिए होगा तो दो पल्ले हम इससे, आप देख सकते हैं, बीच से कट करेंगे तो दो पल्ले हमारे तैयार हो जाएंगे। तो आप देख सकते हैं हमारा लगभग सारा कटिंग हो चुका है। अब हम सुइंग करेंगे। सुइंग में सबसे पहले जो फ्रंट का गला है उसे हम फेसिंग के द्वारा फिनिश करेंगे। तो इस तरीके से कपड़ा लें और सीधे साइड पे बिछा लें।
और उसके बाद हम पिंस किनारे किनारे लगा लेंगे। आप चाहें तो पिंस नहीं है तो सुई धागे से कच्चा भी कर सकते हैं। और अब हम क्या करेंगे, इस पे कपड़े पे सिलाई किनारे किनारे से चलाएंगे, जिससे ये फेसिंग हमारा कपड़े के साथ अटैच हो जाए। आप अपनी पसंद का कोई और भी गला बना सकते हैं, पर अगर ANGRAKHA वाला फीलिंग चाहिए तो आप यही वाला ट्राई करिएगा। वैसे भी वी गला बहुत अच्छा सूट करता है। तो इस तरीके से हम इसको कट करके जो कपड़ा है उस एक्स्ट्रा उसको हम निकाल लेंगे और फिर छोटे-छोटे कट्स लगा लेंगे, क्योंकि हमें इसे रॉन्ग साइड में पलटना है जो हमारा फेसिंग वाला कपड़ा है। तो दो कपड़ा है, देखिए इसको रॉन्ग साइड में हमने पलट दिया। अब इसको अच्छे से प्रेस करके बिठा देंगे और ऊपर से सिलाई चला देंगे। आप प्रेस करेंगे तभी ये गला अच्छे से बैठेगा। देखिए हमने पीछे साइड में प्रेस करके इस तरीके से बिठा लिया था पहले ही। अब हम सुई धागे से इसको किनारे किनारे हेम कर लेंगे, आप देख सकते हैं। तो सुई धागे से आप हेम करने के बाद देख सकते हैं ये गला हमारा अच्छे से फिनिश हो चुका है। अब हम अपनी लेस लेंगे और लेस को आप देख सकते हैं गले से ऐसे लगाते हुए थोड़ा सा कर्व देंगे हम, जिससे ये ANGRAKHA वाली फीलिंग आए और इस तरीके से हम इसको सिलाई कर देंगे। आप कोई भी अपनी पसंद की लेस भी चूज़ कर सकते हैं। तो हम यहाँ से पहले चाक से अपना मार्क कर लेंगे, जिससे हमारा लेस टेढ़ा मेढ़ा ना हो। तो देखिए अब अपना लेस लगाना शुरू करेंगे, ऊपर गले से स्टार्ट करेंगे और जहाँ हमने मार्किंग की है उसी के किनारे किनारे से ये लेस लगाते हुए हम नीचे तक चले जाएंगे। ये बहुत ही आसान तरीका है, अगर आपको अपने कुर्ते में ANGRAKHA वाली फीलिंग चाहिए तो आप ये ट्राई करिएगा, बहुत अच्छा लगेगा। और देखिए हम दूसरी सिलाई भी चला देंगे, क्योंकि ये लेस थोड़ी सी चौड़ी है तो इसमें दो सिलाई की ज़रूरत है। तो बहुत ही आसान है, आप कोई भी लेस लगा के इस तरीके से पैटर्न बना सकते हैं, बहुत सुंदर लगता है। तो देखिए हमारा ये फ्रंट का गला बहुत अच्छे से बन के तैयार हो चुका है। अब अपना जो बैक का गला है उसको सिंपली क्रॉस पट्टी से फिनिश कर लेंगे।
तो आप इस तरीके से तो कई बार आ, फिनिश किए होंगे। पट्टियों से बैक का ज़्यादा डीप गला नहीं है तो आप आसानी से फिनिश कर सकते हैं। अब हम अपने दोनों कंधों को जोड़ लेंगे जिससे कि फ्रंट और बैक का दोनों बॉडी पार्ट आपस में जुड़ जाए। सॉरी, ये क्लिप मेरे से मिस हो गई है। अब हम अपना क्या करेंगे, जो स्कर्ट वाला दोनों पल्ला लिया है हमने उसमें से एक पल्ला लेंगे और हम इसकी प्लेट्स बनाएंगे। अगर आपका 20-21 इंच का जो चोली वाला पार्ट है तो लगभग 40 मतलब 40-42 इंच का आपका ये फैब्रिक चौड़ाई में होना चाहिए। तो हम इस तरीके से अंदाजे से प्लेट्स बना लेंगे। आप चाहें तो गैदर भी बना सकते हैं, पर आप अगर हेल्दियर साइड में, जैसे कि मैं डबल एक्सल बना रही हूँ, तो मैं प्लेट्स प्रेफर करती हूँ क्योंकि प्लेट्स फूलती नहीं है, गैदर फूलता है तो आप और हैवी लगते हो। तो अगर आप थोड़े हैवियर साइड में तो प्लेट्स को ही ट्राई करिएगा। तो इस तरीके से हम दोनों पल्लों को तैयार कर लेंगे, आप देख सकते हैं। तो जितना भी आपका बॉडी पार्ट है उससे डबल चौड़ाई में ये कपड़ा होना चाहिए। तो देखिए अपने बॉडी पार्ट को रख के आप देख लीजिए इसके बराबर हमारा नीचे वाला स्कर्ट बना है या नहीं। अगर थोड़ा बहुत छोटा बड़ा है तो हम उसको प्लेट्स को एडजस्ट कर लेंगे। तो देखिए अब हम अपना फ्रंट वाला बॉडी पार्ट ले रहे हैं चोली का सीधा साइड, और इस पे हम स्कर्ट वाला जो हमारा घेरा का है उसको उल्टा रख के अटैच कर लेंगे। तो इसी तरीके से फ्रंट में एक पल्ला और बैक वाले पल्ले में एक पल्ला ऐड कर लेंगे, मतलब जोड़ देंगे। तो बॉडी से देखिए हमारा स्कर्ट वाला भाग जुड़ गया है। अब ऊपर से एक स्टॉप स्टिच हम चला देंगे, ऊपर से एक सिलाई चला देंगे जिससे ये अच्छे से बैठ जाए और जुड़ भी जाए।
तो आप देख सकते हैं फ्रंट और बैक में दोनों में हमने अपना पल्ला जोड़ दिया। अभी स्लिप्स हमने ऐड नहीं किया है। सबसे पहले हम जो हाई और लो हेम का है उसकी कटिंग कर लेंगे, जो ऊंचा नीचा हमें थोड़ा सा करना है। तो ये ड्रेस बहुत अच्छा लगता है ऊंचा नीचा करके, आप ट्राई करिएगा। तो इस तरीके से हम इस तरीके से एक कर्व देते हुए गुलाई देंगे और उसको कट कर देंगे। तो मैं लगभग 15 इंच पे इधर साइड पे पहले मार्क करूँगी। आप 10 इंच भी कर सकते हैं, 15 20 भी कर सकते हैं। आप कितना ऊंचा नीचा रखते रखना चाहते हैं उसके हिसाब से मार्किंग करें। मुझे लगता है 15 मेरे लिए ठीक है, तो मैं 15 इंच पे मार्क कर रही हूँ इधर। और जहाँ हमने मार्किंग किया उससे इसी तरीके से क्रॉस में हम एक निशान बना लेंगे। आप सीधा खड़ा निशान भी बना सकते हैं, चाहे तो हल्का सा गोलाई दे के भी निशान बना सकते हैं, आपको जैसा पसंद हो। तो इस तरीके से हम अपना मार्किंग कर लेंगे। और आप चाहें तो रफली सीधे कट भी कर सकते हैं, आसान है। पर याद रहे दोनों पल्लों को जोड़ने के बाद ही आप करिएगा। पल्ला जोड़ने से पहले आप ये हाई लो वाला कट नहीं करिएगा, क्योंकि वो मिस हो सकता है, क्योंकि किसी पल्ले का किसी तरीके से कट सकता है। तो आप जोड़ने के बाद इस तरीके से आप कट कर लीजिएगा। और अच्छे से दिख नहीं रहा है पर पहनोगे ना तो बहुत अच्छा सा फ्लो ऊंचा और नीचा आता है, बहुत अच्छा लगता है। आप नीचे अपनी पसंद की कोई लेस भी लगा सकते हैं या चाहें तो ऐसे ही डबल फोल्ड कर सकते हैं सिंपली। तो मैं ये लेस नीचे ऐड करूँगी, आप चाहें तो लेस लगा भी सकते हैं, नहीं तो सिंपल भी रख सकते हैं। अब हम अपने बॉडी पार्ट में क्या करेंगे कि स्लिप्स को ऐड करेंगे, दोनों तरफ अपने बाहिंग को ऐड करेंगे। और जो एक्स्ट्रा फैब्रिक मुझे चाहिए था मैंने जोड़ लिया है। जो नीचे हमने हाई लो कट किया उसमें जो फैब्रिक बचा था उसको मैंने स्लिप्स में जोड़ लिया है, जो थोड़ा सा कम था वहाँ पे। तो दोनों तरफ बाहें को जोड़ लेंगे और जोड़ने के बाद अब हम इसकी जो नीचे का हेम होता है उसको बनाएंगे। तो देखिए हम नीचे का डबल फोल्ड करके सिंपली इसका मोड़ देंगे। उसके बाद हमें बस फिटिंग करना बाकी रहेगा। तो इसी तरीके से हम दोनों स्लिप्स का अपना नीचे वाला पार्ट फोल्ड कर देंगे। उसके बाद जो हमने अच्छे से फिटिंग का निशान लगाया है उस पर सिंपली आपको अपना सिलाई चला देना है और आपकी ये ड्रेस लगभग समझिए तैयार ही है। तो अपनी फिटिंग पे अच्छे से आप सिलाई चला लीजिए। और इसमें पता है वेस्ट तक ही हमें फिटिंग देना है, उसके बाद पूरा फ्लो हमें पूरा जितना कपड़ा है खोल के सीधे स्कर्ट की तरह सिल देना है दोनों तरफ से।
और दूसरे साइड से भी हम अपना फिटिंग की सिलाई अच्छे से चला लेंगे और जो एक्स्ट्रा फैब्रिक ज़्यादा है उसको कट कर देंगे और बाद में इसको हम अच्छे से फिनिश कर लेंगे। तो देखिए हमारा फिटिंग का हो गया। अब नीचे जो हमारा हेम है ना उसको हम करेंगे, तो उसमें करते समय ये लेस मैं ऐड करूँगी। तो लेस आप पहले सीधे साइड में ऊपर की तरफ एक फोल्ड करेंगे कपड़े पे और डायरेक्ट लेस को लगाते जाएंगे। अगर आप इस तरह कंफर्टेबल नहीं हैं तो कपड़े को एक फोल्ड ऊपर की तरफ करके पहले सिलाई घुमा लीजिए, फिर लेस लगाना शुरू करिए। और कंफर्टेबल है तो डायरेक्ट मोड़ते जाइए कपड़े को और ऊपर से लेस को सिलते जाइए। तो ये पहनेंगे जब तो ऊंचा नीचा बहुत अच्छा सा फ्लो आएगा। तो प्लीज़ ट्राई करिएगा। I hope कि आपकी ड्रेस बहुत अच्छी बनेगी। और प्लीज़ मेरे ड्रेसेस को भी आप देखा करिए, आप लोग मेरे ड्रेसेस को कम देखते हो। जैसे आप मेरे प्लाजोज़ को पसंद करते हो वैसे ड्रेस को भी पसंद करिए, तो मैं बहुत सारी ड्रेसेस अपलोड कर सकती हूँ, क्योंकि ड्रेसेस के बहुत सारे आइडियाज़ होते हैं हमारे पास। तो प्लीज़ मेरे ड्रेस को भी पसंद करिए, जिससे मैं ड्रेस की बहुत अच्छी अच्छी सी वीडियो आपके लिए डाल सकूँ। अब देखिए चौड़ी लेस है तो हमें एक और सिलाई चलानी होगी, तो हम दूसरी सिलाई भी इसी तरीके से चला लेंगे, जिससे अच्छी सी फिनिशिंग आ जाए। तो आप देख सकते हैं कि लगभग हमारी ड्रेस बन के तैयार है। ट्रस्ट मी बहुत अच्छी लगेगी। आप इसको jeans के साथ, leggings के साथ, jeggings के साथ, dhoti salwar के साथ भी ये ड्रेस बहुत अच्छी लगेगी। किसी भी चीज़ के साथ आप इसे मैच कर सकते हैं। ट्रस्ट मी बहुत डिफरेंट लगेगा, बहुत अच्छा लगेगा। लेस फैब्रिक आप अपने अकॉर्डिंग चूज़ कर सकते हो। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you.